कि मिर्या डीजी चनल मां आपनों स्वागत छे आपड़ी साथे से आजे बॉल्लीवूड ना एक्टर केविन दवे जी केविन केविन दवे जी सुरत में आये हो कैसा लग रहा है आपको मैं खाली एक बता दो मेरा नाम है कविन दवे और नौट एन नौट केविन और मैं सुरत में आया हूँ इस इस दे सेकेंड टाइम मैं सुरत आया हूँ और बहुत अच्छा लग रहा है पहले आया था में एक फिल्म की प्रोमोशन के लिए आया था इस बार मैं काफी दिन तक रहा सुरत में जो मैंने महसूस किया कि बहुत ही क्लीन सिटी है और मज़दार सिटी है खाना बहुत अच्छा है बहुत सारी चीजें ट्राइए और इस वेरी ब्यूटिफुल प्लेस आपने खाने की बात की तो आपको खाने में क्या अच्छा लगता है खाने में मतलब देखी सकते हैं कि खाने का शौकिन हूम है और हर चीजे अच्छे लगती है खाने की बट हर एक जगा का अपना जो एक फ्लेवर होता है वो खास करके चखना चखने का बहुत मज़ा आता तो यहां की speciality जो है जो लोचा बोलते हैं और इडला बोलते हैं वो सब जो चीजे है वो खाई है और मज़ा आपने बॉलिवूड की तो बहुत सारी मुवी की है और आप गुजराती मुवी में आपका काम कर रहे हो करने वा कर रहे हो तो अपको experience कैसा रहा बॉलिवूड किय करता है बट जब मैं बॉलिवूड भी करता था तो एक ऐसा होता था कि being a gujrati I want to do something for the gujrati film industry तब मैंने पहली film की थी बेयार उसके बाद अभी ये दूसरी film है जो मैं कर रहा हूं गुजरात 11 और पस करते वक्त यही कोशिश रहती है कि to give back something to the fraternity गुजरात film industry को कुछ मैं मेरी तरफ से दे सको यही कोशिश होती है मेरी आपने बॉलिवूड मुवी का भी सारी किये तो उसमें से कोई एक मुवी का अगर आप डायलोग का याद करके हमारे दर्सक मित्र को आप सुना सको तो बॉलिवूड फिल्मे के डायलोग तो I hate love stories का एक था काफी famous हुआ था यह था कि इमरान खान को मैं कहता हूं कि जब वो सुनम कपूल के साथ प्यार में है और लेकिन वो उसको बता नहीं बाते हैं तो मैं उसको बहुता हूं कि वाओ I really wish कि तुम और I really wish कि सुनम तुमें किस करें इस तरह का एक डायलोग था और मेरी जो एड्स है वो काफी famous हुई है तो उसके भी काफी डायलोग है जैसे एक क्रिकबस की मैंने एड की थी जिसमें मैं आता हूं और हाथ से गलती से दूद का packet मैं फेकता हूं हवे में जो मेरी बीवी के सर पे जाके गिरता है और वो यो एक एड है जो काफी famous हो है ठीक यू बेरी मुच सर और एक छोटा सा मैसेज हमारे सूरत वालो के लिए गुजरत वालों के लिए नहीं है यह मेसेज में देना चाहूंगा पूरी इंडिया वालों के लिए देश वालों के लिए पूरे वर्ल्ड के लिए कि आने वाले द is what I would like to tell everybody thank you very much sir thank you so much I would like to thank you